हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, Rina atharba channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्टिविटी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। आज का एक्टिविटी है फाइन मोटर स्किल एक्टिविटी, जो करने से बच्चे को Eye Hand Coordination इम्प्रूवमेंट होगा, हाथ का बैलेंस इम्प्रूवमेंट होगा, बच्चे को अटेंशन फोकस इम्प्रूवमेंट होगा, थिंकिंग स्किल इम्प्रूवमेंट होगा, इमिटेशन स्किल इम्प्रूवमेंट होगा। तो ये एक्टिविटी ज़रूर कराइए। पांच एक्टिविटी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। ऐसे ही एक एक एक्टिविटी करते करते फिर बच्चे को अटेंशन और फोकस और आई कांटेक्ट इतना अच्छा इम्प्रूवमेंट होता है। जब आपका बच्चा आपके साथ बात करेगा, दूसरों से बात करेगा, आई कांटेक्ट बिल्कुल हटेगा नहीं। तो बच्चे को आई कांटेक्ट इम्प्रूवमेंट के लिए और अटेंशन फोकस और थिंकिंग स्किल इम्प्रूवमेंट के लिए ऐसे ही बच्चे को साथ एक्टिविटी करना पड़ता है। ये एक्टिविटी करने से बच्चे को फाइन मोटर स्किल इम्प्रूवमेंट होगा, इसलिए बच्चे को मतलब होल्डिंग का जो प्रॉब्लम होता है वो भी धीरे धीरे सॉल्व होता है। तो ऐसे ही छोटा छोटा एक्टिविटी आप लोग कराइए, जैसे हम स्टेप बाय स्टेप ऊपर चढ़ता है पढ़ाई के लिए, और ऐसे ही हमारे बच्चे को भी स्टेप बाय स्टेप इम्प्रूवमेंट के हिसाब से हम काम कराएंगे तो स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे हमारा बच्चों के अंदर इम्प्रूवमेंट आएगा और हमारा बच्चा एक नॉर्मल लाइफ की तरफ आगे बढ़ेगा। तो ऐसे ही काम करना है, बस काम करके ही हम अपना बच्चे को एक नॉर्मल लाइफ दे सकते हैं, उसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। अगर कोई बोले मेडिसिन से ठीक होता है, लेकिन मुझे नहीं पता है जो मेडिसिन से ठीक होता है। और काफ़ी पेरेंट्स के एक क्वेश्चन रहता है मेरे पास, कमेंट करके पूछता रहता है, अथर्वा को मेडिसिन यूज़ किया, अथर्वा को डॉक्टर दिखाया, कौन सा डॉक्टर दिखाया। मैं अथर्वा को कोई डॉक्टर नहीं दिखाया, अथर्वा को मैंने थेरेपिस्ट दिखाया, थेरेपिस्ट से एक्टिविटी कराया और कोई मेडिसिन यूज़ नहीं किया, कोई सप्लीमेंट यूज़ नहीं किया। मुझे उसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है। अभी मुझे पता चलता है दूसरे पेरेंट्स से जो क्या क्या पेरेंट्स लोग यूज़ करता है। तो कोई मतलब फिश ऑयल कुछ भी हो मुझे नहीं पता था, अभी पेरेंट्स लोगों को बातों से मुझे पता लगता है फिश ऑयल क्या चीज़ है, तो वो क्या यूज़ करता है। तो हमने कुछ भी यूज़ नहीं किया अथर्वा को, हम सिर्फ एक्टिविटी करके यहाँ पर लेके आया। मैं अपना जी जान लगा दिया, छः साल बहुत मेहनत किया मैं अथर्वा के साथ। आज एक सीवियर बच्चा बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट कर लिया। मैं ये नहीं कहूँगी मेरा बच्चा हंड्रेड परसेंट रिकवरी कर लिया, अभी भी अथर्वा में थोड़ा बहुत दिक्कत है, लेकिन एक सीवियर बच्चा जिस लेवल पे नहीं आ सकता मेरा बच्चा उस लेवल पे आ गया। तो मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह सकती हूँ, आप लोग भी एक्टिविटी कराइए, हंड्रेड परसेंट गारंटी आपका बच्चा भी इम्प्रूवमेंट करेगा, एक नॉर्मल लाइफ में आ जाएगा। तो आ जाइए, मैं पांच एक्टिविटी दिखा देती हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। ये एक्टिविटी उसी बच्चा कर सकता है, इसका कोई एज नहीं है। जो बच्चे को कलर का कॉन्फिडेंस है, कलर आइडेंटिफाई है, थोड़ा बहुत समझदारी है, जिसको समझाने से हाथ पकड़ पकड़ के करने से कर लेगा, उसके साथ ये कराना है। अगर बच्चा खुद नहीं करना चाहता है, आप हाथ पकड़ के कराइए तो धीरे धीरे आपका बच्चा सीख जाएगा। तो आ जाइए, दिखा देता है अथर्वा करके आप लोग को दिखा देगा।
फर्स्ट एक्टिविटी है, एक पतीले में आप चावल लेंगे, पतीले में ले सकते हो, कोई टब में ले सकते हो, जैसे आपको कंफर्टेबल फील हो ऐसे ही चावल लेना है। उसके अंदर बैंगल को दबा के थोड़ा सा दबा के रखना है और दो पेंसिल लेना है। एक पेंसिल अपना हाथ में रहेगा, एक पेंसिल बच्चों के हाथ में रहेगा। बच्चा अपना पेंसिल से बैंगल को उठा के बैलेंस करके आपका पेंसिल के अंदर डालेगा। तो इसमें बच्चे को देखिए कितना अटेंशन देने की ज़रूरत है। Eye contact, attention, focus, eye hand coordination improvement होता है। और बैंगल को बैलेंस करके आपको मतलब बच्चे को इसके अंदर पेंसिल के अंदर डालना है तो ज़्यादा फोकस देना पड़ता है, ज़्यादा अटेंशन देने की ज़रूरत है। और इसमें बैलेंस भी आता है और फाइन मोटर स्किल भी इम्प्रूवमेंट होता है, मतलब होल्डिंग का जो पेंसिल होल्डिंग कर रहा है इसमें भी इम्प्रूवमेंट होता है। तो ये जब अगर आपका बच्चा सीवियर हो तो आप पाँच साल से भी सिखाना शुरू करेंगे तो बहुत मुश्किल करेगा। तो आप हाथ पकड़ के सिखाएंगे। मैंने अथर्वा को कैसे सिखाया था वो मैं बता देती हूँ। जैसे ऐसे हाथ पकड़ के, चलो हाथ पकड़ के अगर सिखाना है ऐसे करके आप सिखाएंगे, कंटिन्यू रोज़ प्रैक्टिस करेंगे तो फिर आपका बच्चा कर लेगा। बैंगल पेंसिल के अंदर डालो और बताते रहना है, बैंगल को उठा के पेंसिल के अंदर डालो। तो ऐसे करके आप करते रहेंगे तो आपका बच्चा सीवियर हो, माइल्ड हो, मॉडरेट हो, सीख जाएगा। तो ये कोई एज नहीं है, कोई भी एज की बच्चों के साथ आप कर सकते हो। हैंड पकड़ के, छोटा बच्चा हो तो आप हैंड पकड़ के कराइए, और बड़ा बच्चा हो तो अगर हैंड पकड़ के जिसको करने की ज़रूरत नहीं है, देख के एक दो बार में ही कर लेता है तो उसके लिए तो बहुत ही बेस्ट है। और जो बड़ा होके भी कर नहीं सकता है, जिसको हाथ में बैलेंस नहीं है, हाथ पकड़ के कराइए। तो मैंने ऐसे करके अथर्वा को हाथ पकड़ के सिखाया था। नेक्स्ट एक्टिविटी है, ये जैसे अंडा का ट्रे है, इसके ऊपर ये जो है इसके ऊपर पम पम बॉल बैलेंस करके ऐसे रखाना है बच्चों से। तो इसमें भी attention, focus, fine motor skill improvement होता है, थिंकिंग स्किल इम्प्रूवमेंट होता है। पहले जब ये पम पम बॉल बैलेंस करना आ जाए उसके बाद आप एक गोल वाला जो मार्बल जो बहुत मतलब हिलता है, जिसको बैलेंस करना बहुत ही मुश्किल है, उसके बाद वो वाला करना है। पहले पम पम बॉल रखो, तो पम पम बॉल जब रखते रहेगा तब बच्चे को एक के बाद एक रखो। शुरू ही ऐसे होता है बच्चा, ठीक है। नेक्स्ट एक्टिविटी है, अंडा का ट्रे है। अंडा के ट्रे के ऊपर पम पम बॉल ये ऊपर आप बच्चे को बैलेंस करके रखना सिखाना है। इसमें फोकस देना पड़ता है, अटेंशन देना पड़ता है, आई हैंड कोऑर्डिनेशन मतलब हैंड का बैलेंस और पकड़ने की भी ग्रिप आता है, क्योंकि छोटा चीज़ें पकड़ना हमारे बच्चों के लिए बहुत मुश्किल होता है, तो होल्डिंग इम्प्रूवमेंट भी होता है। तो इसके लिए बच्चे को जब ये पम पम बॉल बैलेंस करना आ जाए, ट्रे के ऊपर रखना, उसके बाद मार्बल जो बहुत घूमता रहता है, एकदम राउंड सर्कल शेप और शीशा की होता है, वो रखना सीखना है। ये एक्टिविटी जब करेंगे बच्चे को अकेले नहीं छोड़ना, तो बच्चे अगर मुंह पे डाल देगा तो फिर मुश्किल हो जाएगा। इसलिए इस एक्टिविटी के टाइम आप बच्चे को मतलब साथ में रहेंगे। तो ये थोड़ा सा हल्का है, ये रखना थोड़ा इजी है, लेकिन हमारा बच्चों के लिए शुरू में इजी नहीं है।
सीवियर बच्चों के बहुत सीवियर बच्चे के लिए बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि एकदम राउंड शेप है, बैलेंस करके छोटा जगह में रखना बहुत मुश्किल है। तो हाथ पकड़ के आप सिखाएंगे तो सीख जाएगा, टाइम लगेगा। वो काटा हुआ है उसमें नहीं आएगा बेटा। तो उसके बाद जब पम पम बॉल सीख जाए उसके बाद मार्बल बैलेंस करना है। चलो मार्बल बैलेंस करो, अभी अभी मार्बल बैलेंस करके रखो। चलो तो मार्बल बैलेंस करके रखना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि ये घूमता है और गिरने की चांस रहता है। तो अथर्वा है मार्बल बैलेंस करना काफ़ी लंबा टाइम के बाद सीखा, ये नहीं है एक दो दिन में सीख गया। और जब अथर्वा को ये मार्बल बैलेंस करना ट्रे के ऊपर एक्टिविटी मिला था, तब अथर्वा को ये मतलब ये कॉन्सेप्ट था ही नहीं, जो छोटा जगह में एक चीज़ ऐसे बैलेंस करके रखी। तो ये बहुत छोटे बच्चे के लिए देता है, लेकिन छोटे बच्चे को हाथ पकड़ के सिखाते सिखाते दो तीन साल लग जाता है सीखने में, क्योंकि छोटे बच्चे को फिर attention focus eye contact improvement नहीं रहता है। लेकिन ये करेंगे तो बहुत जल्दी इम्प्रूवमेंट होगा। तो अथर्वा को मैंने ऐसे करके हाथ पकड़ के पहले पम पम बॉल सिखाया था। चलो पम पम बॉल रखो इसके ऊपर, रेड कलर का पम पम बॉल ऐसे करके। उसके बाद जैसे मार्बल है, मार्बल यह रखने जाता था, पम पम बॉल यह रखने में बोलता था तो इधर रख देता था, ये मतलब डब्बा में रख देता था। लेकिन आपको बोलना पड़ेगा ऊपर रखो, तो ऐसे करके सिखाना है। तो ऐसे करके सिखाने से बच्चा सीख जाता है। नेक्स्ट एक्टिविटी है पम पम बॉल, जितना कलर की मैंने दिया उतना कलर की बकेट दिया है, सेम कलर की पम पम बॉल उठा के चिमटी से सेम कलर की डब्बा में रखेगा। रेड कलर की पम पम बॉल उठा के रेड कलर में रखेगा, येलो कलर की उठा के येलो कलर में रखेगा, पिंक कलर वाला पिंक में रखेगा। तो इसमें बच्चे को कलर कॉन्फिडेंस भी आएगा, कलर आइडेंटिफाई होगा, फिर ये पता लगेगा सेम कलर की बॉक्स में सेम चीज़ें रखना है, तो सेम का कॉन्सेप्ट आता है। इसमें बच्चे को लैंग्वेज इंप्रूवमेंट होता है, बच्चे को attention focus eye hand coordination fine motor skill improvement होता है, होल्डिंग इंप्रूवमेंट होता है, क्योंकि चिमटी को प्रेशर डाल के फिर उठाना पड़ता है, तो बच्चे को पेंसिल होल्डिंग में बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट होता है। ग्रिप आता है बच्चे को फिंगर पे, जो हमारा बच्चा कोई चीज़ टाइट करके पकड़ नहीं सकता है, तो ऐसे छोटा छोटा एक्टिविटी करके बच्चे को आई कॉन्टैक्ट फोकस इंप्रूवमेंट होता है। अच्छा, व्हाइट कलर का नहीं दिया था मम्मा ने, चलो व्हाइट कलर का बकेट भी दे दिया। तो ऐसे करते रहिए, जब आपको बच्चे को नहीं आता है आप ऐसे करके हाथ पकड़ के सिखाएंगे। हर एक्टिविटी आप हाथ पकड़ के सिखाएंगे तो सालों साल में बच्चा सीख जाता है। तो मतलब पेशेंस रख के हाथ पकड़ के सिखाना, ये नहीं है एक दो बार जो बच्चा एक साल लगा लेगा तो पेशेंस रख के सिखाएंगे, ये नहीं सोचेंगे हमारा बच्चा एक साल लगा ले रहा है, ये छोटा सा एक एक्टिविटी है तो क्यों नहीं सीख रहे। लेकिन जो सीवियर बच्चा होता है एक साल क्यों दो साल भी ले सकता है, तीन साल भी ले सकता है, लेकिन पेशेंस रख के आपको करना है तो आपका बच्चा जरूर सीखेगा, जैसे अथर्वा सीख गया।
नेक्स्ट एक्टिविटी है कलरफुल आइसक्रीम स्टिक लेंगे और इसको इससे आप जो बनाएंगे, आप जो चीज़ बनाएंगे उसके ऊपर सेम कलर का स्टिक रखेगा। ये नहीं है जो आप इधर बना देंगे बच्चा आपको देख के सेम इमिटेशन करेगा, नहीं। तो सेम ऐसे ज़मीन पे करके रखना बहुत इजी होता है, लेकिन आप बनाएंगे उसके ऊपर बैलेंस करके रखना बहुत ही मुश्किल होता है। हमारे बच्चों के अंदर बैलेंस नहीं रहता, कभी इधर रखेगा कभी इधर रखेगा, कभी जो आप बना दिया वो हटा ही देगा। तो इसके आप आप जो चीज़ बनाएंगे, जो ऑब्जेक्ट बनाएंगे, बस आपको देख के आपका कलर के ऊपर सेम कलर की रखेगा। अगर आपके पास ऐसे कलरफुल ना हो तो आप नॉर्मल जो स्टिक होता है उससे भी कर सकते हो, लेकिन कलरफुल होने से क्या है, बच्चे को attention, focus, eye hand coordination और बच्चे को कलर आइडेंटिफाई भी होता है। और बोलते रहना है ना, रेड कलर की स्टिक रखा, पर्पल कलर की रखा, ग्रीन कलर की रखा, ब्लू कलर की रखा, तो ऐसे करके बताते रहना है, कोई नहीं। तो ये करना बहुत ही मुश्किल है, कलर का सेम कलर के ऊपर सेम कलर रखना, फिर स्टिक के ऊपर स्टिक बैलेंस करके रखना। तो इसमें फाइन मोटर स्किल इम्प्रूवमेंट होता है, अटेंशन फोकस इम्प्रूवमेंट होता है, थिंकिंग स्किल इम्प्रूवमेंट होता है, क्योंकि बच्चे को सोचने की ज़रूरत पड़ता है। हम जैसे सोचता है, जो बच्चे सोचता नहीं है, हमारा बच्चे के पास दिमाग नहीं है तो ये सोचता नहीं है, जैसे हम समझता है जो इसको कुछ नहीं पता लगता है, लेकिन हमें पता लगता है बाद में, जो हमारा बच्चे को भी पता चलता है कुछ, हम जो करता है वो देखता नहीं है, लेकिन उन्हें भी पता चलता है, उन्हें भी थिंकिंग स्किल, उसको भी थिंकिंग करना पड़ता है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। न्यू जब काम आप न्यू न्यू एक्टिविटी डालेंगे बच्चे को दिमाग में तो बच्चा थिंकिंग स्किल इम्प्रूवमेंट करेगा। तो ऐसे करके आप बना देंगे, आपके ऊपर ही बच्चा स्टिक रख के बनाएगा। नेक्स्ट एक्टिविटी है, ऐसे आइसक्रीम स्टिक के ऊपर आप क्रेयॉन स्केच पेन से ऐसे सर्कल बना देंगे, जो जो कलर की सर्कल बनाएंगे एक सेट इधर रहेगा और एक सेट इधर रहेगा, मतलब डबल डबल सेम सर्कल बनाना है। तो उसके बाद बच्चे को बोलना है सेम कलर की स्टिक के ऊपर सेम कलर की स्टिक रखो, मतलब सेम कलर की सर्कल बनाओ स्टिक रखो। तो ये करना भी देखना, इसके साथ मैचिंग करके फिर फोकस करके देखना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए जब बच्चे को थोड़ा सा कलर आइडेंटिफाई हो जाए तब बच्चे को ये एक्टिविटी करना, जो जितना मैं एक्टिविटी दिया है थोड़ा कलर आइडेंटिफाई हो जाए उसके बाद कराएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर आपको बताते रहना और हाथ पकड़ के करते रहना है, तब जाके बच्चे को हाथ पकड़ के करेंगे तब भी बच्चे को धीरे धीरे आई कॉन्टैक्ट फोकस इंप्रूवमेंट होगा, आई हैंड कोऑर्डिनेशन इंप्रूवमेंट होगा और बच्चे को ग्रिप इम्प्रूवमेंट होगा। तो ऐसे करके करना है। जब अथर्वा को नहीं आता था, इतना छोटा जगह पे इतना छोटा पतला चीज़ें रखना हमारे बच्चों को फिंगर पे ग्रिप नहीं होता है, बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसे आपको बोलना है इसके ऊपर रखो, सेम स्टिक के ऊपर सेम सर्कल के कलर के ऊपर रखो। तो अथर्वा को अकेले जब करने देता था, कभी इधर कभी उधर रख देता था, कभी देखता ही नहीं था, ज़्यादा से ज़्यादा देखता नहीं था तो रखेगा कैसे, और हाथ में ना बैलेंस नहीं था, मतलब आई हैंड कोऑर्डिनेशन इतना लूज था, मतलब रखना ही मुश्किल था। तो ऐसे करके करते करते अथर्वा की ये इम्प्रूवमेंट होगी, आपका बच्चा भी हो जाएगा। एक्टिविटी कैसे लगा, वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और बच्चों के साथ एक्टिविटी देख के ज़रूर कराइएगा, आपका बच्चा भी इम्प्रूवमेंट करेगा, काफ़ी हद तक नॉर्मल हो जाता है सीवियर बच्चा भी। तो करते रहिए बस, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी के साथ फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata bye bye, thank you so much.
Tata, bye bye, thank you so much.